सो दोस्तों, Income Tax डिपार्टमेंट की तरफ से एक बार फिर लेटेस्ट अपडेट आई है। pan 2.0 प्रोजेक्ट दोस्तों इंप्लीमेंट होने वाला है, जिसके लिए हमारी बीजेपी सरकार जो है Pan Card को लेकर, जो Pan Card आपके पास है दोस्तों पहले से, उसमें अब आपको अपडेट करने पड़ेंगे, उसमें क्या-क्या चेंजेस करने पड़ेंगे और क्या ये 2.0 प्रोजेक्ट है जिस पर सरकार जो है दोस्तों 1435 करोड़ रुपए खर्च करने वाली है। गाइस, इसके रिगार्डिंग अभी पूरा प्रोसेस जो है, कैसे एप्लीकेशन दी जाएगी, कैसे ये प्रोसेस किया जाएगा, इसके लिए हालांकि डिपार्टमेंट की तरफ से पूरा प्रोसेस बाद में बताया जाएगा। अभी फिलहाल के लिए एक नई लेटेस्ट अपडेट है, pan 2.0 प्रोजेक्ट डिपार्टमेंट ने अप्रूवल दे दिया है, इन, अ, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दोस्तों अप्रूवल दे दिया है, जिसके लिए हमारे यूनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने बोला है ये।
सभी के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको हाईली अपग्रेड करके एक नए लेवल पे लाके pan 2.0 अप्रूव हुआ है। कंप्लीट पेपरलेस, कंप्लीट ऑनलाइन रहेगा। किस तरह से किसी की कोई तकलीफ हो कहीं पर, किसी भी छात्र, किसी भी, अम, यूजर को, तो उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व कर सके।
चलिए मैं अब आपको समझा देता हूं कि बेसिकली ये पैन का जो प्रोजेक्ट है pan 2.0, इसके अंदर क्या-क्या चेंजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं और सरकार ये जो पैन का प्रोजेक्ट है, क्योंकि आप लोगों के पास पहले से Pan Card है, राइट। आज की डेट में 78 करोड़ Pan Card लोगों के पास हैं और ऑलमोस्ट 74 करोड़ 10 नंबर हैं। अब सरकार जो है पूरे प्रोसेस को बदलाव लाना चाहती है। अब आपके मन में दोस्तों क्वेश्चन है कि क्या जो मेरे पास Pan Card है पुराने वाला वो बेकार हो जाएगा, मुझे नया Pan Card बनाना पड़ेगा, या फिर पुराने Pan Card के अंदर कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे, क्यूआर का कोड का जो सिस्टम है वो क्या होने वाला है। या जिसके रिगार्डिंग मैंने ट्विटर पे अभी जो पीआईबी जो हमारा बेसिकली गवर्नमेंट की वेबसाइट है जहां पे प्रेस रिलीज गवर्नमेंट ने इशू करी है, मैंने ऑफिशियल अकाउंट ओपन किया हुआ है जहां पर pan 2.0 प्रोजेक्ट को गवर्नमेंट ने मंजूरी दे दी है। 1435 करोड़ रुपए भैया सरकार खर्च करने वाली। तो समझ लेते हैं कि बेसिकली ये सारा मसला है क्या। सो गाइस, वीडियो के एंड तक जरूर बने रहना है क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मुझे मोटिवेट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, नीचे लाल बटन उसको दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपसे मिस ना हो। टेलीग्राम चैनल पर आप हमें जरूर ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए मुद्दे की बात कर लेते हैं गाइस। तो मैंने यहां पर पहले प्रेस रिलीज ओपन कर ली है जो हमारे पास दोस्तों आई है सरकार की तरफ से। CBDT PAN 2.0 project to streamline and modernize the process of issuing and managing PAN and TAN, making it simpler, more user friendly and efficient. भैया सरकार की तरफ से पहले आधार अपडेट कराओ, फिर पैन अपडेट कराओ, फिर आधार पैन को लिंक करो, फिर बैंक अकाउंट से लिंक करो। भैया यही चलता रहेगा क्या? एक आम आदमी की जिंदगी में इतनी वैसे ही परेशानी है, ऊपर से ये अपडेट पे अपडेट। अब खास बात आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा, सर क्या गवर्नमेंट इसके अंदर कोई चार्ज लेने वाली है? तो भैया मेरे साथ पूरा वीडियो में बने रहना। तो समझ लेते हैं इसका जो अप्रूवल दोस्तों 25 नवंबर को सरकार की तरफ से pan 2.0 का जो प्रोजेक्ट है उसका अप्रूवल आ चुका है। pan 2.0 प्रोजेक्ट एक वन स्टॉप प्लेटफॉर्म होगा जहां पर आप एड्रेस का कोई इशू है, आपको नेम, नेम चेंज करना है, आपको करेक्शन करनी है, अपडेट करना है, आधार पैन लिंकिंग करनी है, री इशू की रिक्वेस्ट डालनी है या फिर ऑनलाइन पैन वैलिडेशन करना है, इसके लिए आपको एक ही यहां पर प्लेटफॉर्म दिया जाएगा। तो सरकार कह रही है, जैसे हमारे यूनियन मिनिस्टर साहब ने बोला कि ये आपके ईज के लिए कर रहे हैं, आपके मतलब सहूलियत के लिए हम इतना पैसा खर्च कर रहे हैं, 1435 करोड़ रुपए, बहुत ही छोटा सा अमाउंट है। चलिए बात कर लेते हैं कि अब कहता है कि pan 2.0 project focus on eco friendly paperless process while establishing PAN as a common identifier for all the digital system for specified government agency. जैसे आपको दोस्तों पता होगा कि Pan Card हमारा कहां कहां पे गवर्नमेंट के किसी भी अगर हम जाते हैं ऑफिसेज वगैरह में कहां पे यूज होता है, आपके बैंक अकाउंट में यूज होता है, पासपोर्ट में यूज होता है, मतलब मोस्टली बैंक अकाउंट में यूज होता है और इवन आपकी Income Tax रिटर्न में यूज होता है। तो पैन का आज की डेट में बात करूं तो और बहुत ज्यादा यूज है और एक ये कॉमन आइडेंटिफायर है सारे डिजिटल सिस्टम्स के लिए जो भी हमारे स्पेसिफाइड गवर्नमेंट एजेंसीज है। ठीक है जी। The cabinet committee on the economic affairs ने अप्रूव किया है Income Tax डिपार्टमेंट का पैन जो 2.0 प्रोजेक्ट है। This project aim to streamline and modernize the process of issuing and managing PAN and TAN, उसको यूजर फ्रेंडली बनाने के लिए, मोर एफिशिएंट बनाने के लिए। और गाइस खास बात यह है, आपको पता है कि जो अब आपको नया Pan Card मिलेगा उसमें आपको जो है क्या देखने को मिलेगा, उसके अंदर आपका एक QR code सिस्टम भी होगा जो नया होगा। अब आपके मन में होगा सर जो मेरे पास पुराना Pan Card है उसमें तो ऐसा नहीं है। देखिए, देखिए, देखिए आपके पास दोस्तों तीन तरीके होते हैं अपना पैन अप्लाई करने के लिए। अगर मैं बात करूं, सबसे पहला Income Tax की वेबसाइट पे जाएंगे तो यहां पर आपके पास ऑप्शन होता है इंस्टेंट ई पैन का, यहां से कर सकते हैं। दूसरा आपके पास एक होता है U T I I T S L dot com की वेबसाइट है जहां पर आप Pan Card अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा तीसरा आपके पास ऑप्शन होता है पोर्टल, जो आपके पास जो प्रोटीन की जो वेबसाइट है protein dot E O G dot N S D L की वेबसाइट जो बेसिकली है, वहां पर जाके भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस इसके अंदर वो दे रखा है कि आप आज की डेट में अगर पैन से रिलेटेड सर्विसेज की बात करूं तो आपको तीन प्लेटफॉर्म पे मिलती है। तीन ई फाइलिंग पोर्टल है, U T I I T S L portal, protein e portal और e filing portal. With implementation of PAN 2 open project of services will be integrated in single unified portal. कहने का मतलब ये सरकार कह रही है अभी आपको तीन जगह जाना पड़ता है Pan Card के लिए अगर आपको कुछ भी सर्विस लेनी है, अपडेट कराना हो, रीइशू करना हो, चेंज करना हो, address change, name change, date of birth, तो तीन जगह आपको जा सकते हो। लेकिन अभी हम क्या कर रहे हैं, एक कॉमन यूनिफाइड पोर्टल बना रहे हैं, एक कॉमन पोर्टल बना रहे हैं जहां पे आपको सारी सुविधाएं दी जाएंगी एफिशिएंट मैनर में और सिक्योरिटी के साथ दी जाएंगी। This one step platform will handle comprehensively issue matters related to PAN and TAN including updation, मतलब जो भी आपको अपडेट करना है, कुछ भी करना है तो आप इस कॉमन प्लेटफॉर्म पे जाके कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट आपके ईज के लिए भैया इतना सारा पैसा खर्च कर रही है। PAN 2. Project is also significant step forward aligning with the Digital India initiative. It focus on the eco-friendly paperless process while establishing PAN as a common identifier of all the digital system of the specified government agency. यानी कि इसका मतलब जैसे आपके पास पहले आपका प्रॉपर Pan Card होता था ना, हार्ड उसमें होता था, तो अभी आपको पेपरलेस में मिलने वाला है। जैसे इंस्टेंट आप ई पैन भी ले सकते हो Income Tax की वेबसाइट पे, तो ऐसे ही अब जो आपको मिलेगा ना वो पेपरलेस फॉर्म में मिलेगा और उस पर QR कोड का सिस्टम भी होगा। दोस्तों पहले क्या था कि पहले जो Pan Card लोगों के पास थे, अगर इंस्टेंट पैन पे जाते हो तो कई जगह आपका QR कोड होता था तो वो वहां पे काम नहीं होता था और कई जगह गवर्नमेंट एजेंसी उसको मानती नहीं थी। अभी गवर्नमेंट ने इसको पूरी तरह से क्या कर दिया है, पूरी तरह से स्ट्रीमलाइन कर दिए वाली है प्रोसेस। अब इसके क्या-क्या मेन फीचर्स होने वाले हैं, एक तो सिंगल प्लेटफॉर्म आपका बन जाएगा। सबसे बड़ा रीजन क्या है इतना पैसा खर्च करने का, अब आपको समझ आना चाहिए। गवर्नमेंट चाहती है एक सिंगल प्लेटफॉर्म हो जाए पैन और टैन के लिए, जहां पे आप अपने एक्सेस कर सकते हैं सारे सर्विसेज। इको फ्रेंडली पेपरलेस आपको करना पड़ेगा, कोई पेपर वर्क का काम नहीं होगा। PAN will be issued free of cost. भैया जो लोग कहना चाहते हैं कि गवर्नमेंट पैसा चार्ज करेगी, कोई पैसा चार्ज नहीं करेगी, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलेगा, जल्दी आपकी प्रोसेसिंग हो जाएगी। Personal and demographic data will be protected through enhanced security measures. आपका जो भी डेटा है उसकी पूरी सिक्योरिटी रखी जाएगी। Dedicated call centre help desk to address user query, एक प्रॉपर आपके लिए कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव हमेशा तैयार रहेंगे अगर आपको कुछ भी दिक्कत आती है। This upgraded design to enhance the overall experience for tax payer by enhancing faster service delivery, effective redressal and better protection of the sensitive data. Project will also make it easier for the user to apply PAN and TAN. So guys, कहने वाली बात यह है कि आपके पास जो भी अभी पुराना पैन है उसके लिए अगर आप कोई नया पैन अप्लाई करते हो तो अब आपको अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे ना जाके एक प्लेटफॉर्म पे आपको अप्लाई करना है। अब, अब काफी सारे एफएक्यूज हैं लोगों के मन में इस pan 2.0 प्रोजेक्ट को लेके, कुछ मिथ भी हैं, कुछ क्वेश्चन भी हैं कि देखिए ये तो बता दिया दोस्तों ये है क्या, बेसिकली 2.0 प्रोजेक्ट क्या होने वाला है। एक ये ई गवर्नेंस प्रोजेक्ट है आईटीडी Income Tax डिपार्टमेंट का, for reengineering the business process of tax payer registration system को चेंज करने वाले हैं, उसका रजिस्ट्रेशन होने वाला है। The objective objective to enhance the quality of the PAN services through adoption latest technology. Under this project income tax department consider all the process related to the PAN allotment, updation and corrections. तो ये तो सिंपल सी बात होगी। अब मुद्दा कह लेते हैं कि how pan 2.0 will be different from existing setup. कह रहा है कि जो आपका करंट हमारे पास एग्जिस्टिंग पैन है और pan 2.0 है उससे कैसे अलग है, दोनों में बेसिकली डिफरेंस क्या है। एक तो इंटीग्रेशन ऑफ प्लेटफॉर्म हो जाएगा, जो नया हमारा ये pan 2.0 प्रोजेक्ट होने वाला है इसके अंदर सारे प्लेटफॉर्म को एक कर दिया जाएगा। दूसरा, इसके अंदर हम पेपरलेस टेक्नोलॉजी का यूज करने वाले हैं। तीसरा, टैक्स पेयर फैसिलिटीज को हम देने वाले हैं। अलॉटमेंट, अपडेशन, करेक्शन जो होगी पैन की वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगी। E PAN will be sent to the registered email ID, यानी कि ई Pan Card आपकी ईमेल आईडी पे पहुंच जाएगा। फिजिकल Pan Card अगर आपको फिर भी चाहिए तो आपको पचास रुपए वहां पर देने पड़ेंगे। चलिए अब जो क्वेश्चन नंबर तीन है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या Pan Card जिनके पास पहले से Pan Card है उनको अब नया Pan Card अप्लाई करना पड़ेगा इस सिस्टम के अंदर? यस और no? The answer is no.
Existing PAN card holders को कोई जरूरत नहीं है कि वो नया Pan Card अप्लाई करे, जो उनके पास पुराना है वही रहेगा, पुराने वाला ही। जो पहले जो दोबारा से नए लोग कर रहे हैं वो नए सिस्टम से करेंगे, जो उनका pan 2.0 प्रोजेक्ट होने वाला है। Do people have an option to get correction done on PAN like name, spelling, address change? अच्छा, अगर किसी को कुछ चेंज करना है पैन में तो क्या कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। वो एग्जिस्टिंग Pan Card वाले जो होल्डर्स हैं, यानी कि जैसे आपके पास पैन है पहले से, मेरे पास पहले से पैन है, तो अगर मुझे कुछ करेक्शन करनी है तो मैं प्रोजेक्ट 2.0 के अंदर जाके चेंजेस करवा सकता हूँ। उसमें मुझे कुछ भी चेंज करना है, अपना email, mobile, address, name, date of birth, कुछ भी मैं चेंज कर सकता हूँ नए pan 2.0 प्रोजेक्ट के अंदर गाइस। तो ये खास बात है। Till the time PAN 2 project is rolled out, PAN card holders can avail the Aadhaar based online facility for update correction. आप ये भी यहाँ पे फैसिलिटी ले सकते हो, आपको यहाँ पर डिटेल दे दी गई है। अब दोस्तों लास्ट जो पॉइंट है पांचवा, do I need to change my PAN card under the 2.0? अच्छा, काफी मैं क्वेश्चन है सर, अगर मैं नए सिस्टम में जाता हूं, पुराने वाला नहीं है मेरे पास, पहले से कोई बंदा ले रहा है या पुराने वाला है, तो क्या मेरा Pan Card चेंज हो जाएगा अगर मैं उसको सेंड करूं? वो कह रहे नहीं, आपका कोई Pan Card यहां पर चेंज नहीं होगा। PAN card holder will not be change unless the PAN holder want any update. अगर अपडेट कुछ करेक्शन करते हो तो बात अलग है, वैसे आपका कोई भी Pan Card PAN 2.0 प्रोजेक्ट के अंदर चेंज नहीं होगा। Existing PAN card holders will continue to be valid, वो भी आपके वैलिड रहेंगे जो आपके पास पुराने Pan Card है। तो जो आपके अंदर मिथ था ना, जो दिमाग में आ रहा था कि हमारा Pan Card बेकार हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है। पुराना Pan Card आपके पास रहेगा, कुछ चेंजेस करने हैं तो जो नया आपका जो प्रोजेक्ट आने वाला pan 2.0 उसमें जाके आप अपडेट कर सकते हैं बिना free of cost. Physical PAN card चाहिए तो भैया पचास रुपए देने पड़ेंगे। A lot of people have not changed their address or continue over that, how will the PAN you? अच्छा, अब कह रहे हैं कि काफी सारे लोग जो है अपना कुछ भी चेंज नहीं करना चाहते, पुराना ऐसे ही पड़ा हुआ है, तो उसमें कोई दिक्कत आएगी? No, new PAN card will be delivered unless the PAN card holder request for it owing to any update. जब तक आप खुद अपडेट नहीं करोगे, खुद चेंज करोगे तो अपने आप नहीं होगा वो, आप करोगे तो ही होगा, तो हालांकि कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइस ऐसे ये बहुत सारे क्वेश्चन थे लोगों के मन में जिनको मैंने कोशिश करी आपको यहाँ बताने की। अगर आपका फिर भी कुछ क्वेश्चन क्वेरी है Pan Card 2.0 प्रोजेक्ट को लेकर तो मुझसे आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। आशा करता हूं ये छोटी सी लेके एक बहुत बड़ी अपडेट आपको समझ आई होगी। दोस्तों वीडियो को मैक्सिमम शेयर करो ताकि उनको भी पता लगे जो उनके पास Pan Card है, अब उसको अपडेट करना है तो आपके नए सिस्टम में जाना पड़ेगा। आई होप गाइस वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मुझे मोटिवेट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.